अरे यार मैं तो स्कूल के लिए लेट हो गया अब मेरे टीचर मिस्टर एम हैमल मुझे बहुत डाटेंगे क्यूंकि उन्होंने कहा था कि कल मैं तुम लोगों से पार्टिसपल्स पर कोशन पुछूंगा और मुझे तो पार्टिसपल्स का पी भी नहीं आता है यूना मैं स्क स्कूल तो जाना ही होगा और जब मैं टाउन हॉल से गुजर रहा था तभी मैंने देखा ये बुलिटिन बोर्ट के पास इतना भीड की जमा है पिछले दो सालों से सारी बुरी खबरे यहीं से आती है पता नहीं इस बार क्या बुरा होने वाला है लेकिन छोड़ो मुझे से क्या मुझे तो अभी स्कूल पहुचना है मुझे आते हुए देखकर वहां बैठे एक वाचर ने कहा इतनी जल्दी स्कूल क्यों जा रहे हो तभी मैं समझ गया कि वह मेरा मजा कुड़ा रहा है और फिर मैं क्लास की और निकल पड़ा जब मैं स्कूल के एंपस में पहु सुपचा प्लास के अंतर जाकर अपनी सीट पर बैठ जाओं पर तभी मेरे टीचर ने कहा अंदर आजा फ्रांस हम लोग तुम्हारे बिना ही शुरू कर रहे थे जब मैंने टीचर को ध्यान से देखा तब मुझे पता चला कि वह वही फॉर्मल ड्रेस में थे जिसे वह प्राइस दे या इंस्पेक्शन दे के दिन पहनते थे लेकिन आज तो उसमें से कोई ड्रे नहीं था और फिर पीछे देखने पर मुझे पता चला कि जो बैक पेंच मैं ये सब देखी रहा था तभी हमारे टीचर ने कहा मेरे बच्चो ये लास्ट लेसन है जो आज मैं तुम लोगों को पढ़ाने जा रहा हूं क्यूंकि बर्लिन से ओडर आया है कि अब से लॉरेंज और एल्सिस के क्लासों में अब से सिर्फ जर्मन लेंग्विज ही कुछ वक्टाव कि अले क्लास से लिखना भी नहीं आता और आज मेरा आधरी क्लास है मैं हमेशा क्लास में कुछ और ख्यारों में खोया रहता था याक लास को बंक पर बच्चा है मुझे क्याeli दोस्त्त लग रहे हैं जिन्ने महा नहीं चाहता हूं और मेरे टीचर जो कभी मुझे बहुत ख़रूस लगते थे वो आज मुझे बहुत प्यारे लग रहे हैं। अब मुझे समझ में आया कि आज बॉलिटिन बोर पर इतना भीड क्यों था और आज एम हैमल ये स्पेशल डेस पहें कर क्यों आए हैं। और वो गाँवाले जो मिश्टर एम हैमल के 40 साल के सर्विस को थैंक्स देने के लिए यहाँ पर आये हैं। मैं ये सब सोची रहा था, तभी मेरे टीचर ने मेरा नाम लिया, तब मैं समझ गया कि आप आर्टिस्पल्स को जोड़़ोड से पढ़ने की बारी मेरी है। और जैसा कि मुझे ड़त था, मैं पहले ही वर्ड में अटक गया, और आप मुझे लग रहा था कि मेरे टीचर मुझे पनिश करेंगे। पर उन्होंने कहा, मैं तुम्हें पनिश नहीं करूँगा फ्रांस, तुम्हें खुद इसका बुरा लगना चाहिए। देखो फ्रांस, तुम हमेशा सोचते थे कि हमारे पास काफी समय है, हम कल सीख लेंगे और अब देखो तुम कहा पर आ गए हो। और आप तुम्हारे पास अपने लाइंगवेज को ही सीखने का समय नहीं है लेकिन इसमें सिर्फ तुम्हारी गल्दी नहीं है इसमें हम सब की गल्ती है तुम्हारे पैरेंट्स जो कुछ और पैसो के लिए तुम्हें पढ़ाय की जगा खेतो और मिल्स में काम करने के लिए भेज देता था और जब कभी मुझे fishing करने का मन करता था तब मैं तुम लोगों को छुटी भी दे दिया करता था देखो France French language दुनिया की सबसे beautiful, clearest और logical language है लोगों के लिए उनकी आजादी की चाप भी उनकी अपनी language ही होती है अब मैं तुम लोगों को एक नए lesson पढ़ानी जा रहा हूँ और फिर उन्हों में जो जो पढ़ाया मुझे एक एक word अच्छी तरह से समझ में आ गया मुझे लग रहा था कि उन्होंने आज से पहले इतना अच्छा तभी नहीं पढ़ाया था मुझे तो लग रहा था कि वो अपना सारा ग्यान हमें अभी देन देना चाहते हैं पार्टिसिपल्स का क्लास खतम होने के बाद हमारा राइटिंग का क्लास था जिसके लिए उन्होंने हमें कुछ कौपिया दी जिन पर लिखा था France Elsis, France Elsis पूरे क्लास में सांती चाही थी सिर्ख एकी चीज की आवाज आ रही थी वह थी कौपियों में लिखने की सब लोग खामोसी से लिख रहे थे तभी मुझे छट पर कुछ कबुतरों की आने की आवाज सुनाई थी वह चट पर गुडर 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 कर रहे थे तब मैंने मन ही मन सोचा कि ये जर्मनी वाले क्या कबुतरों से भी जर्मन लैंग्वेज बुर्वाएंगे है जब भी मैं लिखना छोड़कर एम हैमेल की और देखता था वह क्लासरूम को देखते रहते थे मानों कि वह क्लास की एक क्लियर इमेज अपने माइंड में बना लेना चाहते है कभी मुझे बेल बजने की आवाज सुनाई थी और जर्मन चेना की ड्रेल करने की आवाज क्लासरूम कर सुनाई दे रही थी एन हमें कुछ बोलना चाह रहे हैं और उनके मुझ से आवास नहीं निकली फिर वो ब्लैकबोर्ट की और मुड़े और बड़े बड़े अक्षरों में लिखा विवे लाफ फ्रांस जिसका मतलब होता है फ्रांस जिन्दाबाद दोस्तों अगर यह वीडियो आप लोगों को हेल्पूल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और इस चैनल पर बाकी भी चैप्टर्स की वीडियो जल्दी अप्लोड हो जाएगी इसलिए इस चैनल को सब्स्राइब करकर नोटिप्रिकेशन बेल को अन कर ले